Hindi Bolegi चैनल को सब्सक्राइब करके इस घंटी को जरूर दबा लें ताकि आपको आने वाली हर वीडियो की जानकारी समय पर मिलती रहे। नमस्कार दोस्तों, आप लोगों ने कई बार देखा या सुना होगा कि रेलवे ट्रैक पर कोई जानवर या कोई इंसान या कोई कार या अन्य किसी चीज के आ जाने पर भी ट्रेन के ड्राइवर ब्रेक नहीं लगाते। ऐसा क्यों होता है? क्या ट्रेन के ड्राइवर जानबूझकर ब्रेक नहीं लगाते या उनको कोई मना कर देता है? तो दोस्तों, ट्रेन के ड्राइवर सामने कुछ भी आने पर ब्रेक क्यों नहीं लगाते? चलिए इस वीडियो में हम आपको पूरे विस्तार से बताते हैं कि ट्रेन के ड्राइवर ट्रेन के ट्रैक पर अचानक से कुछ भी आ जाने पर ब्रेक क्यों नहीं लगाते। चलिए आपको बताते हैं कि ट्रेन को तुरंत क्यों नहीं रोका जा सकता। देखिए दोस्तों, आप लोगों को यह तो पता होगा कि जब हम रेलवे क्रॉसिंग पर होते हैं तो सामने दो लंबे लंबे बैरियर लगे होते हैं और जब ट्रेन किसी भी स्टेशन पर पहुंचने वाली होती है तो पहले ही ये दो बैरियर नीचे कर दिए जाते हैं, यानी रेलवे फाटक बंद कर दी जाती है ताकि कोई भी उस समय दूर दूर तक भी रेलवे ट्रैक पर नजर न आए। लेकिन कई बार उस समय में कुछ जल्दबाजी करने वाले लोग फाटक को पार करने की कोशिश करते हैं, जिसकी वजह से कई बार दुर्घटना हो जाती है। लेकिन अब सवाल ये उठता है कि जब सामने से कोई इंसान या जानवर जा रहा हो तब भी ट्रेन उसको देखकर क्यों नहीं रुकती? क्यों ट्रेन का ड्राइवर कई लोगों को भी ट्रेन के सामने देखकर ब्रेक नहीं लगाता? तो दोस्तों, ऐसा इसलिए होता है कि जब भी ट्रेन के सामने अचानक से कोई चीज आ जाती है तो ट्रेन को रोकने के लिए ट्रेन के ड्राइवर को इमरजेंसी ब्रेक लगानी पड़ेगी। और आपको यह भी पता होगा कि हर ट्रेन के पीछे कम से कम 30 से लेकर 40 तक बोगी जुड़ी होती हैं और ट्रेन नॉर्मली ट्रैक पर कम से कम 100 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तो चलती ही है। तो ऐसे में इमरजेंसी ब्रेक लगाने के लिए ट्रेन को किसी भी इंसान या वस्तु से 850 मीटर की दूरी पर तो होना ही चाहिए। और कोई सामान जैसे कोयला, तेल या गेहूं ले जाने वाली ट्रेन है तो ऐसी ट्रेन की दूरी किसी भी चीज से एक किलोमीटर तो कम से कम होनी ही चाहिए। तो कहने का मतलब है कि ट्रेन को रोकने के लिए ट्रेन के ड्राइवर को कम से कम एक किलोमीटर पहले ही धीरे-धीरे ब्रेक अप्लाई करके रोकना पड़ता है, वरना तो ट्रेन अपनी पटरी से नीचे उतर जाएगी और पलट जाएगी और हजारों लोगों की जान चली जाएगी।
और एक किलोमीटर की दूरी से ट्रेन के ड्राइवर को सामने की चीज़ें नहीं दिखती, उनको पता ही नहीं चलता कि एक किलोमीटर की दूरी पर कोई खड़ा है या नहीं। और कई बार ट्रेन को ऐसे ट्रैक से भी मुड़ना पड़ता है जहां पर कई डिग्री का घुमाव होता है। ऐसे में तो ट्रेन के ड्राइवर को बिल्कुल भी नहीं पता चलता कि सामने ट्रैक पर कुछ खड़ा है या नहीं। इसलिए जब ट्रेन का ड्राइवर किसी भी इंसान, गाड़ी या जानवर को ट्रेन की पटरी पर देख लेता है तो उस समय वो ट्रेन के बहुत ही पास होते हैं, उससे पहले तो वो उनको देख ही नहीं पाता। इसलिए वो एकदम से इतनी पास होते हुए ट्रेन की ब्रेक नहीं लगा पाते, क्योंकि वो ट्रेन को कुछ दूरी पहले ही धीरे-धीरे करके रोक सकते हैं, वो ट्रेन को एकदम से नहीं रोक सकते। तो दोस्तों, अब तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि ट्रेन के ड्राइवर सामने कुछ दिखने पर भी ब्रेक क्यों नहीं लगाते। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को हमारी यह जानकारी पसंद आई होगी। कृपया करके इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।